हे फ्रेंज सभी को नमश्कार मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लीज अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबा देना ताकि इन फ्यूचर आपको हमारे वीडियो का नोटिक्वेशन च रहिए उसके बाद यह काफी इंट्रस्टिंग हो जाती है हमें समझने में काफी असानी हो जाती है और जो फेक्ट्स हैं हमने वेरियस वुक्स और जो इंटरनेट है उसके वाधियम से हमने जटाए हैं और आपके लिए इस वीडियो में लेकिया हैं अगर अच्छी लगे तो उसको like करिएगा, अगर आपको इसमें कुछ, आपको इसमें हमें सुझेस्ट करना चाहें, तो please उसे comment box में mention करिएगा, तो friends, शिरू करते हैं, बड़ी history, देखिए, first of all, history क्या है, जी आप सभी को पता होगा, study of past is called history, तो जे कुछ भी इसमें मुश्कल नहीं है, अब हम इसकी जो types हैं, उसको समझेंगे, जैसे के friends, जो अगर हिस्टरी के हम बात करें, तो इसकी three types होती है, प्री history, प्रोटो history और history, और अब हमको देखिए, first of all, prehistory, prehistory कौन सी होती है, जो unrecorded past is called prehistory, अगर हमारे पास ऐसा past, ऐसा हमारा भूतकाल, ऐसा हमारा समय, हिस्टरी का, जो हमारे पास, जिसके regarding हमारे पास, कोई भी clues, कोई proofs, कोई fossil गएरा, जो हमशेश बगएरा, हमें कोई लिख्त बगएरा, कुछ भी नहीं मिला, उसको हम बोलेंगे prehistory, जिसके regarding हमारे पास कोई भी प्रूफ नहीं है, कोई link नहीं है, कोई किसी प्रकार का, कोई हमारे पास fossil गएरा, हमें कुछ भी नहीं मिला, तो हम उसको prehistory में count करते हैं, और proto history, proto history friends, ऐसी history होती है, जो हमारे पास recorded form में तो होती है, recorded form में means, जहां पर मैं कहना चाहता हूं कि, ऐसी history जिसके regarding हमारे पास कुछ fossil, कुछ अफशेश, कोई link जनी कि कुछ भी कोई हमारे पास coins गएरा, तो कुछ भी हमें मिल तो गया, लेकिन वो हमारे लिए beneficial नहीं है, beneficial क्यों नहीं है, क्योंकि अभी तक हम उसे decipher नहीं कर पाए, हम उसको understand नहीं कर पाए, हमारे archaeologist उसको अच्छे से समझ नहीं पाए, और ऐसे काल को हम pre, proto history में count करेंगे, सो history, history को हम उस काल को बोलते हैं, उस समय को बोलते हैं, जो हमारे पास recorded form में भी है, जिसके हमें proofs मिले हैं, और ये proofs सभी understandable भी हैं, तो ऐसे समय को हम किसमे count करेंगे, history में, सो friends, brief में फिर से समझा देता हूं, pre history, ऐसी history, जो के unrecorded form में हैं, बिलकुल हमारे पास उसके कोई proofs नहीं हैं, और proto history, ऐसी history, जिसके regarding हमारे पास कुछ proofs हैं, लेकिन हम उनको understand नहीं कर पाए, और next history, जिसको हम recorded form में भी हैं, हम understand भी कर पाए हैं, ऐसे समय को हम history में count करते ह हैं, सो आगे बढ़ते हैं, अब friends, हम बात करेंगे, जो हमारा first man था on the earth, उसके बारे में हम जानेंगे, यह काफी interesting है, इसके regarding हमारे जो archaeologists हैं, उन्होंने various theories हैं, उन पे काम किया है, सो हम कोशी करेंगे, कि जो important है, उस सभी को हम जहां पर discuss करें, देखिए first man on the earth, उसके बा first man of the world was from Africa, तो जो इस अंसार में सबसे प्रत्थम व्यक्ति था, वो अफरीका से था, उसका नाम था, उसको नेम दिया हुआ है, मारे अर्पलोजस ने, वो दिया है, रामा पिचिकस, तो friends found in African, जे वाला व्यक्ति था, जे found in African foresters, means के जो अफरीका के जो foresters है, बहां पर जे found हुआ है, जिस बादा crawling man, जे crawling man था, means के rectus human नहीं था, जे हम रेंग के जमीर पर चलता था, एक ऐसा human था, और आप इसको याद रखिएगा, और next second point की करहां हम बात करें, first rectus man found in Australia, named australiopichicus, तो जे वाला human, ठीक है, जे अस्टेलिया में found हुआ, जे rectus था, means के जे अपने दोनों टांगों पर चल सकता था, हमारी और आप की तरह हैं, तो this man had not developed a mind, बट इसमें भी एक कमी थी, इसका जो mind था, वो fully developed नहीं हुआ था, so friends, आगे बढ़ते हैं, देखिए, आगे जो next point है, third point, third point में क्या है, नीन्द थल, होमो सेपियन्स की एक टाइप थी, इसको हम होमो सेपियन्स काउन थी, होमो रेक्टर्स काउन थी, होमो हैबिलस काउन थी, जे हमारे आने वाले वीडियो में समझेंगे, जे सभी एक हुमन्स की टाइप सी थी, so जे होमो सेपियन्स था, first partially developed minded man था, तो इसका जो माइन्द था, वो कितना developed था, he had 1200cc, 1200cc माइन्द था इसका, so ये 1200cc, ये माइन्द को मैजल करने के लिए एक यूनिट है, उसका अप्योग किया हुआ है, और next fourth है, fourth mind में अगर हम बात किरें, first fully developed minded man, boss, Crove Magnon, founded in France, so ऐसा पहला बेक्ती, जिसका माइन्द फुली developed था, वो फ्रांस में found हुआ है, उसका नेम था, Crove Magnon, and he had 1600cc माइन्द, उसका माइन्द था, इतना developed हो जुका था, 1600cc, यतना, so friends, hopefully आपको जी वीडियो अच्छा लगा होगा, sorry, जे वाला concept अच्छा लगा होगा, और आपको समन भी आ गया होगा, so आगे बढ़ते हैं, देखिए, आ स्टोरी जो हमारे अर्कलोजिस्ट ने दी हैं, जो उनके जो गैस हैं, जो उनको प्रूफ मिले हैं, उनको पर वेस्ट हैं, और दिखिए, रेडियाशन थेओरी के अगर हम बात करें, first of all, कान सी थेओरी है, रेडियाशन थेओरी, फ्रेंज जो रेडियाशन थेओरी है, अगर हम असान वाचा में समझने के कोशी करें, कि जो अफ्रीका में जो हुमन था, वो अवेल्प हुआ, वहां पर उसकी पैदाईश हुई, और वहां से वो माइग्रेट होके, जो other parts of the world है, उनमें वो चला गया, this theory is based on DNA, जो थेओरी किस बेस के, किस अधार पे काम करती है, DNA के बेस के, DNA पर ये काम करती है, DNA पर बेस्ट है, ये थे वाली थेओरी, so radiation theory, क्या कहती है, कि human पैदा कहा हुआ, अफ्रीका में पैदा हुआ, बहां से migrate होके, other parts of the world में चला गया, ये theory based है, DNA पर, और आगे हम next बात करेंगे parallel theory, parallel theory देखी, इसका नाम ही हमारे लिए काफी है, जो में बताता है, कि जो human है, उसकी जो पैदाइश है, वो parallel हुई, जो हमारा world है, उसके various parts में, ठीक है, parallel ही, जो human है, उसकी पैदाइश हुई, तो ये वाली theory किस पर वेस्ट है, ये वाली theory, fossil प पैदाइश है, उन पर वेस्ट है, parallel theory, जो हमने इन दोनों theories को जाना, अब हम बात करेंगे, cradle of human race, दिखी दिए important है, friends, काफी बार exam में पूछा गया है, आप सभी को पता होगा, अगर आप history के students हैं, तो cradle of human race means Africa, Africa is called cradle of human race, because oldest human skeletons found at rift valley in Hadar, Ethiopia, all the way loudly, all three sides are in tanjaniya, So friends, जो अफरीका है, जो cradle of human race बोला जाता है, क्यों बोला जाता है, क्योंकि दुनिया की सबसे जो oldest skultons हैं, जो human body के fossil पर एरा मिले हैं, वो अफरीका में ही मिले हैं, कहां पर मिले हैं, Rift Valley के आसपास, जो हमारी कुछ sites हैं, जैसे Hadar, Ethiopia, Olduvai, इन सभी sites पर जे वाले, जे वाले चीज़ें मिली हैं, जो हमारी skultons हैं, वो हमें मिली हैं, आप इतको यार रखिएगा, exam के point of view से important है, तो आगे बढ़ते हैं, All these parts, words, situated in East Africa, जैस सभी जो sites हैं, जैसे इस अफरीका में मजूद हैं, These skultons belong to the astropathics category, जैस skultons astropathics category, जो human की हैं, उससे belong करती हैं, So, आगे बढ़ते हैं, human race story, human race story के एकर हम बात करें, तो जे वाली एक story है, आप इसको ऐसी story की तरह ही समझ लेना, ठेक है, तो ये story क्या बताती है, 6 million years ago, आज से जो 6 million years पहले, क्या हुआ था, अगर हम उसकी बात करें, 6 million years ago, in East Africa, some eppies start living in the plain areas instead of the trees, लेकिए, कुछ eppies जो अफरीका में के जो जंगल थे, उनमें पाया जाते थे, तो इस obviously है, अगर अगर वो मैदानी एरिया में रहने लगे, तो वो हमारी और आप की तरह, जो उनके पिछले दो पाउं थे, लास्ट नो टांगे थी, उन पर वो चलना उनने शुरू कर दिया, और इस process को जो हमारे archaeologist हैं, वो बोलते हैं, बाइपैडल लोको मोशन, सवरी जहां पर थोड़ी स्पेलिंग उस्टेक हो गई है, इसको आप बाइपैडल लोको मोशन पढ़िएगा, तो इस process को जो हमारे archaeologist हैं, उन्होंने नाम दिया है, बाइपैडल लोको मोशन, Now these activities were called hominus, तो अब वो जब अपने पिछले के, पिछले दो पैरों पर उन्होंने चलना शुरू किया, तो अब उनको hominus बोला जाना लगा, जह 6 million years के पहले की बात है, So again, in 2.5 million years ago, they started to making tools and divided into 3 parts, उन्होंने जो tools हैं बो बनाना शुरू कर दिया, और अपने आपको वो 3 parts में divided कर लिया, जो 3 types हैं उन्होंने डवाइड कर लिया, जह types कौन कौन सी थी, Homo sapiens, Homo ergaster, Homo erectus and Homo habilis. So आप यह याद रखिएगा, यह 3 types है, Homo ergaster, Homo erectus and Homo habilis. So friends, आगे हम बात करेंगे, हमारे जो archaeologist हैं, एक और theory देते हैं, वो वाली है, Common Ancestor theory. Common Ancestor theory के बारे में आपको मैं बता दूँ, कि यह एक ऐसी theory है, जही बताती है कि, यह मान लिया गया है कि, Humans की कापी सारी kinds हैं, कापी सारी उसकी किस्मे हैं, लेकिन उनके जो ancestor हैं, वो एक ही है, उनके जो पूर्वज हैं, वो एक ही रहे होंगे, यह वाली theory यह बताती है. सब्सक्राइब है, इसमें अगर हम बात किरें, लेकिन सबी का जो ancestor हैं, वो एक ही है, according to the historians there are various types of human like homo habilis homo ergaster, homo rectus and homo sapiens के उनके बहुत सारी किस्मी हैं जे वाले किस्मी मैंने मैंने मेंचन की हुए हैं यहां पे और लेकिन उनका जो ancestor है उनके यो पूर्वज हैं वो एक ही रहे होंगे आगे बढ़ते हैं जी आगे हम बात करेंगे replacement theory, replacement theory देखिए क्या कहती है जैसे के जहां से यह theory replacement theory शुरू होती है replacement obviously आपको name से ही पता चल गया होगा कि replacement means किसी की जगा ले लेना तो यह वाले theory क्या कहती है, all homo kinds fights with each other for survival on the earth all kind of homo got extinct, only the homo sapiens succeed in survival now they start to migrate to various parts of the earth so friends, जे वाले theory कहती है कि जो सभी kinds थी जैसे हमने पीशे last page पे हमने जाना है कि वो कहरे थे homo ergaster थी, homo habilis थी, homo sapiens थी, तो यह सभी kinds थी, यह सभी kinds survive करने के लिए एक दूसरी के साथ fight करने लगी और इन में से हमने जादा तर जो kinds थी, जादा तर जो किसमें थी humans की वो लुप्त हो गई लेकिन इन में से homo sapiens जे वाले homo sapiens सक्सीड हो गए survive करने में वो successful रहे survive करने में so now they start migrate to various parts अब वो अगर survive कर गए तो वो बाद में migrate होना उन्होंने शुरू migration उन्होंने शुरू कर दी other parts of the earth में so friends अमीद है कि आपको जो replacement theory है इसके regarding अच्छे से समझा जुका होगा अगर हम आगे बाद करें तो migrate to India तो migrate to India के अगर हम बात करें तो जे थीरी कहती है 5 lakh 5 lakh years ago after migration from the east of Eka the homo erectus reached in India this is proved in Narbada valley so friends जे वाली थीरी कहती है sorry थीरी नहीं है जो अगर हम ऐसी बात करें कि first human in India कैसी आया ठीक है तो इसको 5 lakh years ही पढ़ियेगा तो जे कहती है कि आज से 5 lakh साल पहले जो east of Eka से जो homo erectus थी जो homo erectus एक ही काइड ही तो थी humans की तो homo erectus थी जो east of Eka से migrate होंके इंडिया पहुंचे तो जे वाली जो थीरी है जे proved हुई है नर्मदा वैली में वो आगे हम जानेंगे कैसे नर्मदा वैली में ऐसे हमें क्या प्रूप्स मिले हैं वो हम आगे की जो पॉइंट है उसमें जानेंगे तो फ्रेंड्स जे ऐसे ही बोल रहे हैं कि 5 lakh years पहले तो homo erectus इंडिया यह और आगे हम बात करेंगे first man इंडिया so in 1982 AD fossils of homo erectus human founded at hathnaura blaze near haushangabad MP this man has a cranial capacity of 1155 to 1422 cc this is a female of 27 to 32 years तो जे वाली थेओरी क्या कहती है कि sorry जे एक fossil मिले हैं किसके humans के in 1982 में in 1982 में कुछ fossil मिले हैं homo erectus की कहां पर मिले हैं hathnaura village hathnaura village होशangabad मद्देपरदेश में friends पाया गया है पाया जाता है जे एक site है जहां पर हमें humans के humans की कुछ skeletons मिली है ठीक है जो जे बाद प्रूब करती है कि जे सकल्टन homo erectus के हैं काँ फांड हुए 1982 में और जे ऐसा मालूम हुआ है कि जे सकल्टन है जो एक female की है जिसकी age 27 से 32 years की बीच रही होगी तो आगे बढ़ते हैं geographic project तो friends अगर हम geographic project की बाद करें geographic project की अगर हम बाद करें in Spencer Wells stars a project on the world level 2005 में Spencer Wells जो एक archelogist है worldwide पर तो उन्होंने एक project शुरूख किया in India this project was headed by Dr. Ramaswami और भारत हमारे इंडिया में जे वाला जो project है उसको lead किस ने किया Dr. Ramaswami ने किया so उन्होंने क्या found किया he founded M130 gene उन्होंने M130 gene found किया in a man named Biru Mandi Biru Mandi belongs to the village Kailar Pichupan Tamil Nadu Tamil Nadu के एक गाउं का कोई व्यक्ती Biru Mandi था उसका नेम था उन्होंने M130 gene found किया so फ्रेंट जे M130 gene क्या है M130 एक ऐसा gene है जो Homo Sapiens में पाया जाता है so obviously है इस वेस पर हम जे कहा सकते हैं कि वो वाला व्यक्ती उसके जो पूर्वस थे वो Homo Sapiens रहे होंगे so जे जियोग्राफिक प्रजेक्ट है इसके वेस पर हम जे कहा सकते हैं कि जो हमारे पूर्वस हैं वो Homo Sapiens रहे होंगे so friends जैसे कि last में हमने जाना था कि Homo Actis रहे होंगे ठीक है वहां से वो वाले पूर्व मिले है नर्मदा वेली में और जियोग्राफिक प्रजेक्ट जो कि Tamil Nadu में हमें कोश्य पूर्वस मिले हैं जो जीन मिला है इसके वेस पर हम जे कहा सकते हैं कि हमारे जो पूर्वस रहे हैं वो Homo Sapiens रहे होंगे so अगर हम बात करें first tool in India first tool in India के अगर हम बात करें so first tool in India in 1863 AD Robert Brucefoot discovered first ever palolithic tool in India at Mithi Ramapakam, Tamil Nadu 1863 में जो हमारे archaeologist रहे हैं Robert Brucefoot उन्होंने लगभग हमारे जो first palolithic tool थे देखें, palolithic क्या है जी आप समझेंगे जी एक एज़ हैं हमारी हिस्ट्री की इनको हम आगे समझेंगे palolithic age से स्वन्दित कुछ tool वगएरा ब्रामिद किये कहां पर ब्रामिद किये Mithi Ramapakam जो के Tamil Nadu में है वहां पर उन्होंने जी tools उनको मिले so friends आगे हम बात करेंगे carbon 14 dating के बारे में देखें carbon 14 dating के बारे में आप सभी जानते होंगे जी एक method है जिससे हम किसी वस्तू की किसी fossil की किसी भी कोई हमें old skeleton मिली है हम उसकी age के बारे में पता लगाते है ए method of dating in the past जे past की dating के लिए एक method है this is developed by Williard Libby इसको develop करने वाले कौन थे Williard Libby थे this method is based on that all living organisms contains radioactive carbon जे वाला जो method है किस चीज़ पर based है जे इस चीज़ पर based है कि सभी living organisms सभी जीवत वस्तूइं सभी संजी वस्तूइं क्या contain करती है radioactive carbon जो है observe करती है contain करती है उसके बेस पर जे उनकी जो age है जो उनकी वो कितनी old रही होंगी उसके बारे में हमें एक gas देती है carbon protein dating so friends आगे बढ़ते हैं अब हम कुछ जो important facts है जो हम हमें पता होना चाहिए ठेक है जो अक्सरी exam में सीधे सीधे तोर पर पोश लिया जाते है उनके बारे में बात करेंगे so friends आज देखिए first fact है जो first fact क्या बोलता है early man found in अफरीका 2.6 million years back जो first man था अफरीका में found हुआ था जो के 2.6 million years पहले found हुआ था और early man found in India 1.4 million years back जो के 1.4 million years back में भारत में इंडिया में found हुआ था so इसके दार पर हम यह कह सकते हैं कि जो अफरीका में जो humans थे वो पहले आए और भारत में अफरीका के बाद में आए so friends आगे father of prehistoric archaeology Robert Bruce Food तो जो याद रखिएगा जो prehistoric archaeology है उसके जो फादर है वो Robert Bruce Food को बोला जाता है father of south India archaeology इसके father किनको बोला जाता है Robert Bruce Food को ही बोला जाता है father of Indian archaeology Sir Alexander Cunningham इनको बोला जाता है friends friends आज की इस वीडियो में हाज हम इतना ही करेंगे next वीडियो में हमारी जो history की जो various is है हम उसके बारे में जानेंगे अमीद है आपको जो सभी concept अच्छे से समझा गए होंगे इसी तरह से अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे like करना comment करना अगर आपको suggestion देना जाहें तो please comment box में उसको mention करना तांके हम in future उसमें कुछ improvements कर सकें okay thanks for watching have a nice day